इंसान को गलती उतनी ही करनी चाहिए जितनी वह सहन कर सके। अगर सहन शक्ति से ज़्यादा गलती करता है इंसान तो फिर ज़िंदगियाँ तबाह होती हैं और रिश्ते ख़राब होते हैं। आज की घटना में कुछ ऐसा ही होता है। एक बैंक मैनेजर की पत्नी दो साल बाद बैंक में जाकर अपने पति मैनेजर से मिलती है तो उसके पाँव पकड़कर रोने लगती है कि मुझे माफ़ कर दो। और फिर दोस्तों वह जो बताती है उसको सुन करके वहाँ पर जो बैठे हुए और लोग होते हैं बैंक के अंदर, वह बार बार कहते हैं कि इसको अपना लो अपना लो, लेकिन बैंक मैनेजर उस औरत को अपनाता नहीं है और धक्के मारकर वहाँ से निकाल देता है। दरअसल उस लड़की ने जो किया था इस घटना के अंदर, यहाँ पर पूरी जानकारी लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और रिश्तों को किस तरह से एक छोटी सी गलती के द्वारा बिगाड़ा जाता है समाज के अंदर, इसकी जानकारी भी आपको यहाँ पर इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना उत्तर प्रदेश के लखनऊ की है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में एक रवि नाम का लड़का रहा करता है, पढ़ाई लिखाई किया करता है। घर पर माँ बाप हैं, एक बहन है। वह पढ़ाई लिखाई में होशियार है तो माँ बाप को लगता है कि यह कुछ ना कुछ कर लेगा। एक दिन वह कॉम्पिटिटिव एग्जाम देता है तो उसमें बैंक मैनेजर की उसको पोस्ट मिल जाती है और अब वह मैनेजर बन चुका था। माँ बाप बड़े खुश थे कि हमारा बेटा बैंक का मैनेजर बन चुका है, अच्छा खासा कमाएगा, घर को अच्छे से चलाएगा। माँ बाप सोचते हैं कि अब इसकी शादी भी कर देनी चाहिए। तो एक लड़की होती है जिसका नाम होता है रीमा, उसको इसकी शादी के लिए ढूंढा जाता है और इन दोनों की शादी कर दी जाती है। शादी होने के बाद रीमा जब अपने ससुराल आती है तो वह अपने सास ससुर के साथ रहती और जो रवि होता है वह जॉब पर जाया करता और चार चार महीने में घर पर आया करता था। तो सास ससुर को लगता है कि भाई यह बहू घर पर अकेली है, इसका मन कैसे लगता होगा, नई नवेली है। तो यहाँ पर सास ससुर अपने बेटे रवि से कहते हैं कि बेटा अपनी पत्नी को अपने साथ ले जा, तुम्हारे कपड़े वगैरह धो दिया करेगी, खाना वगैरह खिला दिया करेगी बना करके टाइम पर। तो रवि अपनी पत्नी को अपने साथ ले जाने लगता है। रवि अपनी पत्नी को अपने साथ ले जाता है, छोटा सा क्वार्टर होता है, वहाँ पर अपनी पत्नी को रख देता है। आस पड़ोस के लोग बड़े ही अच्छे थे, सहयोग करने वाले थे। पत्नी वहाँ पर रहने लगती है और पति दिन में ड्यूटी पर जाया करता है। अब जो पति होता है वह कहता है कि मैं तो बहुत दिनों से थैली का दूध पीता हूँ, अब जब तुम आ ही गई हो तो यहाँ पर कोई भैंसों का दूध यानी कि दूधिया को लगा लेते हैं, जो भैंस का निकला हुआ दूध देकर जाया करेगा। तो एक दूधिया होता है जिसका नाम होता है रोशन, उससे रवि बात करता है और उससे कहता है कि भाई तुम्हें एक किलो दूध हमारे घर पर देना होगा। तो रोशन दूध लेने के लिए आता है तो वहाँ पर घर पर उस रवि की पत्नी रीमा दरवाज़ा खोलती है। तो रोशन रीमा को देखकर उसके ऊपर मोहित हो जाता है। इधर रीमा भी घर पर अकेली रहती है तो वह भी रोशन की तरफ देखती है तो वह दूधिया बड़ा ही स्मार्ट और सुंदर था। रीमा का दिल भी उस पर आ जाता है। अब वह दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और अब तो दूधिया दो दो तीन तीन घंटे रीमा के घर में ही रहा करता है, दो तीन घंटे में घर से निकला करता है। अड़ोसी पड़ोसी पड़ोस में एक बाबा थे, बुजुर्ग आदमी, वह उसको देखा करते थे। वह देखकर समझ जाते हैं कि मामला गड़बड़ है। एक दिन रवि जब वहाँ से गुजर रहा था तो वह रवि को बुलाता है कि बेटा इधर आओ, और वह बताता है कि बेटा हमारे बाल यूँ ही धूप में सफ़ेद नहीं हुए हैं। तुम अपनी पत्नी की तरफ़ भी ध्यान दो, बैंक की तरफ़ ध्यान थोड़ा सा कम दो, क्योंकि तुम्हारी पत्नी गलत रास्ते पर चल रही है। जो दूधिया आता है दूध देने के लिए, उसके साथ वह दो दो तीन तीन घंटे तक घर के अंदर रहती है। ज़रूर कोई कोई ना कोई दाल में काला है। अब जो पति होता है रवि, वह डायरेक्ट अपनी पत्नी से कुछ नहीं कहता है, वह सारी चीज़ को अपनी आँखों से देखना चाहता है। तो अब एक दिन पति रवि प्लानिंग करता है और अपनी पत्नी से कहता है कि मैं सात आठ दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ, तुम घर पर अच्छे से रहना। यह बात जैसे ही रीमा सुनती है तो बड़ी अंदर ही अंदर मुस्कुराती है, लेकिन ऊपर ऊपर से कहती है कि मेरा मन कैसे लगेगा तुम्हारे बगैर, मैं कैसे रहूँगी। तो यहाँ पर रवि कह देता है कि मैं अब तो सात आठ दिन के बाद ही आऊँगा, जैसे रहना है ऐसे रहना होगा। रवि वहाँ से निकल जाता है ड्यूटी पर। शाम होती है, शाम को जो रीमा होती है वह अपने प्रेमी दूधिया, जिसका नाम होता है रोशन, उसके पास फ़ोन करती है और कहती है कि मेरा पति सात आठ दिन के लिए बाहर गया है, क्या तुम रात को मेरे पास आ जाया करोगे? तो दूधिया रोशन कहता है कि हाँ, क्यों नहीं आ जाऊंगा। शाम को ही रोशन उसके घर पर आ जाता है और वह दोनों प्रेमी प्रेमिका नग्न हालत में होकर कमरे के अंदर संबंध बनाने लगते हैं। उधर रवि ड्यूटी से वापस आता है, थोड़ी देर इधर उधर घूमता है तो वह अपने कमरे पर जाता है और खिड़की से कमरे के अंदर देखने लगता है, क्योंकि पहले से वह जुगाड़ बनाकर गया हुआ था। वह अंदर देखता है तो उसका दूधिया और उसकी पत्नी नग्न हालत में संबंध बना रहे थे। तभी उनको देख करके वह चुपचाप दूसरे दूर हो जाता है और फिर सुबह के जब तीन बजते हैं तो वह दरवाज़ा खटखटाता है, कहता है कि रीमा दरवाज़ा खोलो। रीमा दरवाज़ा खोलने के लिए जाती है, लेकिन उससे पहले दूधिया को बेड के नीचे छुपा देती है। रीमा दरवाज़ा खोलती है, कहती है कि तुम ऐसे कैसे आ गए, तुम तो सात आठ दिन बाद आने वाले थे। तो यहाँ पर रवि कहता है कि मुझे मेरा जो काम था वह ख़त्म हो गया और मुझे अभी भेज दिया गया। और वह कहता है कि चलो तीन कप चाय बनाओ। रीमा कहती है तीन कप चाय किस लिए? रवि कहता बनाओ तो सही। रीमा तीन कप चाय बनाती है। चाय बन करके जब आ जाती है तो रवि कहता है कि भाई रोशन निकल आओ बेड के नीचे से, थक गए होंगे, चाय पी लो। रोशन यह बात जैसे सुनता है तो एकदम से बेड से नीचे से निकलता है और बिना कुछ बात किए ही वहां से भाग जाता है। अब दोस्तों वह अपनी पत्नी रीमा से भी कुछ नहीं कहता है। सुबह होती है, सुबह रीमा से कहता है चलो मेरे साथ चलो। रीमा को अपने साथ बिठाता है, बाजार में खूब शॉपिंग करवाता है, उसे बहुत सारी चीज़ें दिलवाता है। शॉपिंग करवाने के बाद अब वह उस गाड़ी को सीधा उस रोशन की डेयरी पर जाकर रोक देता है और वहाँ से कह देता है रीमा से जाओ, तुम्हारा प्रेमी का घर आ गया है, अब तुम्हें इसी के साथ रहना होगा और ये सामान सारा ले जाओ। और वहाँ छोड़ करके उस पत्नी को वह वापस आ जाता है और अपने ससुराल में फ़ोन कर देता है कि अब तुम्हारा दामाद मैं नहीं, वो दूधिया डेयरी वाला रोशन है। दोस्तों अब यहाँ पर रीमा शर्मिंदा होकर के अब उस रोशन के साथ रहने लगती है। रोशन शादीशुदा था, वहाँ पर उसके बच्चों की लेटरिन साफ करती और भैंसों का गोबर डाला करती है और उसमें बुरी सुरी हुई रहती है। दोस्तों यह बात उसको बहुत खटकती है। वह सोचती है कि मैंने बहुत बड़ा गलत फैसला लिया।
मौज मस्ती के चक्कर में ज़िंदगी को ही बर्बाद कर लिया। अब कुछ दिन गुजर जाते हैं तो रीमा को कुछ बैंक का काम था तो वह बैंक में जाती है, जाकर देखती है तो उसका पति मैनेजर बैंक में बैठा हुआ था तो वह उसकी आंखें, आंखों से आंसू निकलने लगती हैं, वह रोक नहीं पाती आंसुओं को, जाकर के पति के पैरों में गिर जाती है कि मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। लेकिन जो मैनेजर था रवि, वह उसको धुतकारता है कि तू अब मेरे लायक नहीं है, तू वहीं पर रह अपने प्रेमी के साथ। बैंक में और लोग बैठे हुए थे, उनको उस औरत के ऊपर दर्द आता है, कहते हैं कि भाई अपना लो, गलती हो गई। लेकिन जो रवि होता है वह उसको धक्के मारकर वहाँ से निकलवा देता है कि अब मुझे तेरी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं दूसरी शादी कर लूँगा। इस तरह से उस कोल्टा को, कलंकनी को वहाँ से निकाल दिया जाता है। तो यहाँ पर आप क्या कहना चाहोगे दोस्तों, क्या रवि ने सही फैसला लिया या फिर गलत फैसला लिया? आप जो भी कुछ कहना चाहते हो अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला प्रोग्राम मैं जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।